मारा जीवनकार इन दोनों का इस प्रकार से एक नया यूग शरू हो रहा है, फिंटेक का, और ये भी अपने आप में बहुत बड़ा मुख़ा है, उसी प्रकार से मैं आपका रुदेश आफ़ार वेक्पर करना चाहूंगा, कि आप समय निकाल करके, महरा ने मंदर शुकार करके, मेरी होम स्टेट आए, वाइबरन गुजरात समीट को आपने नई उच्छाई थी. कि लड़ाई देखे, बड़ी बहस में बेरी सेयोगी प्राची पराशर के साथ. अंदोलान 2.0 का धुआ गुबार बनता दिख रहा है, और ये बातें मैं नहीं, बलकि तस्वीरे बया कर रही हैं. आए एक तस्वीर आपके सामने रखते हूं, चेहरे पर मास्क लगाए, इस शक्स को किसे जंग के लिए तयार किया जा रहा है. कई सारे लोग मिलकर पूरी तसल्ली बक्ष अंदाज में इस युवक को हाई टेक एंटी स्मोक मास्क पेना रही है, कोई कुंजाईश ना बचे, इसके लिए कपड़े से भी चेहरा बांधा जा रहा है. मुकंबल तयारी कर रहा, ये शक्स ट्रैक्टर पर सवार है, तयारी यहाँ पूरी नहीं होती है. इस शक्स को थमाई जाती है, हातों में एक शील्ड और अब किसान अंदोलन के बीच तयार दिख रहा, ये स्पार्टन योध्धा निकल पड़ा है, दिल्ली की सीमा पर तैन सुरक्षा कर्मियों से दो-दो हात करने, जिद ये है कि हर हाल में दिल्ली जाएंगे, चाहे जैसे भी जाएंगे, एक और तस्वीर आपको दिखाते हैं, इस तयारी के बाद भी दिल्ली में दाखिल नहीं होने पर, किसानों का घुसा कैसे सात्वे आसमान पर पहुंच गय वो इस तस्वीर को देखकर अंदासा लगा सकते हैं, सडकों से बैरिकेटिंग्स और सीमेंट की स्लैप तो खाड़े ही गए, फुल पर लगी फेंसिंग तोड़कर भी फेके जाने लगी, जमकर हूटिंग होने लगी, और ये बताया गया किसानों की तरफ से अपने आक्श करवाई उस पुल पर, जहां पर किसानों का पूरा हुजूम नजर आ रहा था, उस पुल से किसानों को पीछे खदेड़ा गया, पूरे लावलशकर के साथ किसानों को वापस फेजने की पूरी कोशिश की गई, आसुगैस के गोले दागे गए, एडवांस लांचर से एक के काल भी किया गया है, अनि तैयारी ऐसी है दोनों तरफ से, ऐसा लग रहा है, जैसे ये किसानों और सरकार के बीच का द्वंद ना हो, बलकि ये दो देशों का द्वंद हो, कुछ ऐसी तैयारी नजर आ रही है, अब दो साल पहले किसान आंदोलन का कड़वा स्वात चक चु किसान आखों में आसू लिये इधर से उधर भागते हुए नजर आ रहे थे, कि बाद एक आज स्मोग बम का इस्तिमाल किया जा रहा था, और ये तस्वीरे भी आप देख लीजे, ये भी बड़ी खास हैं, और आज इन तस्वीरों को लेकर विपक्ष जरूर सरकार पर हमला पाया, सरकार भी उन्हें रोकने के लिए जमीनी तयारी के बैठी थी, बैरिकेट्स लगाए गए थे, सडकों पर फिंसिंग और कीले लगा दी गई थी, लेकिन ना किसान रुके और ना ये तयारी सुरक्षा कर्मियों के काम आपाई, हाला कि सुरक्षा कर्मियों के तरफ स से पहले फिर किसानों के संग्राम के पीछे सियासी सोच पन अप रही है, अकलेश यादव बीजपी को खार फेकने का दंब भर रही है, तो किसान नेता राकेश्ट कैत आंदोलन में शामिल होने का सरकार को डर दिखा रही है, सरकार कह रही है कि आधी मांगो पर सहमती बन सरकार की तरफ से बाकचीत के लिए पहुची टीम में शामिल केंदरे क्रिशी मंतरी अर्जुन मुंडा शक जता रही है, किसान दोलन में एक बार फिर कुछ लोग ऐसे हैं, ऐसे शामिल हैं, जो बात बनने ही नहीं देना चाहते, ऐसे में सवाल सबसे बड़ा ये है कि सरका परिशान, किसान परिशान, आम जनता परिशान, जब सब परिशान हैं तो इस हंगामा, उपद्रब और संगराम से पाइदा लेने की कोशिश किसकी है, इसी पर हम करेंगे मुकाबला इनी सवालों के जो जवाब हैं वो तलाशने की कोशिश करेंगे और ये तस्वीरे क्या कहती हैं इसके माइने क्या हैं ये हम आपको समझाएंगे मेरे साथ खास महमान इस वक्त जुड़ चुके हैं रामकुमार वालिया प्रेसिडेंट इंडियन किसान यूनियन नौइडा स्टूडियो से मेरे साथ हैं इसके साथ चौदरी पुषपेंद्र सिंग किसान नेता इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं विचराथी स्पोक्सपरसन समाजवादी पार्टी हमारे साथ हैं और और पुलिस भी उसी तरीके का वहवार कर रही है क्या इस आंदोलन से इन तस्वीरों से किसी का फाइदा हो सकता है देखिए यह दो साल पहले जो वाइदे किये थे सरकार ने उनको पूरा ना करने का नतीजा है यह किसान सारे के सारे पंजाब को पूरा क्रॉस करके हरियाना बॉर्टर तक आए कहीं कोई इंसिडेंट हुआ लेकिन हरियाना की जो सरकार है जो भाजपा की सरकार है उसने जबरदस्ती इल्लीगल तरीके से सारे हरियाना और पंजाब के बॉर्टर को सील कर दिया जहां जहां से निकल सकते हैं आम आदमी और बाकी लोग भी और जो पुल मेजर पुल हैं उनके उपर बैरिकेडिंग कर दी कटीले तार बिछा दिये अगर आप भी अपने घर से निकलेंगी रोज इंडिया टीवी के दफ्तर के लिए और आपके घर के बार में कटीले तार लगा दू तो आप भी उनको तोड़ेंगी और निकलेंगी वहां से क्योंकि आपको जाना है वहां तो दिल्ली आने का अधिकार हमारा है पंजाब जब कोई बीच में इन्होंने बैरिकेटिंग लगाने की क्या वश्रक्ता थी दो साल पहले जब आपने वाइदा किया था MSP की लीगल गारेंटी हम आपको देंगे आप दे देते आपने वो नहीं दी तो इसको जो है कहीं ना कहीं सरकार को इस तरह के एह लोग तांत्रिक तरीक और MSP की लीगल गारेंटी हो कि आपकी मांगे सरकार से शिकायत ये सबको जायज है ये अधिकार है किसानों का कि वो सरकार से अपनी मांगों को रखें लेकिन मैं जो आप से आज पूछ रही हूँ वो ये आप तस्वीरे ज़रा देखे ना आप एक पुल पर खड़े आप को तोड़ देंगे एक शक्स मास्क लगा कर तयार हो रहा है उसके उसके पूरे चेहरे पर कपड़ा बांदा जा रहा है उसे शील्ड प्रोवाइड करवाई जा रही है तो यह तो आप भी ऐसी करके आए ना कि अपनी सरकार से नहीं बलकि किसी दूसरे देश में जाकर आप है पंजाब को क्या था आप उस तरीकी की इस्तिती बना देंगे देश के नागरिक को लग रहा है कि हमारे पास तो इसलामाबाद और लाहोर हमारे से जादे नजदीक है और दिल्ली हमसे दूर है हमें दिल्ली नहीं जाने दिया जा रहा और इनको आने की जरूत भी क्या थ तो उसके बाद या तो हम घर बैठ जाएं सरकार की वादा खिलाफी के बाव जूद भी घर बैठ जाएं या फिर आ करके प्रोटेस्ट करें वादा खिलाफी को लेकर सवाल करिये ना मैं पूरी की पूरी जमात आप लोगों ने खड़ी कर दिये तो ऐसा लग रहा था ना कि यह हर्याना और दिल्ली बॉर्डर नहीं है बलकि यह तो पाकिस्तान और हिंदुस्तान का बॉर्डर है देखिए जो ट्रांस्पोटेशन का माध्यम है अगर आप 200-300 किलोमेटर चलते हैं ट्रैक्टर में चलना बहुत मुश्किल काम होता है ट्रैक्टर ही एक साधन है जिसके आप चल सकते हैं दूसरा यह सरकार क्योंकि सडक पर छोड़ देती है अपने नागरिकों को तो ट्रै सब्सक्राइब चलते हैं लेकिन आप सब सब चीजों पर बोल रहे हैं लेकिन वो जो मैं एक तस्वीर दिखा रही हूं ना मास्क पैने हुए हैं हातों में लाटियां हैं और यह फेंसिंग तोड़ी जा रही है यह यह इस वक्त एक पुल की क्या यह लोगतांत्रिक तरीका हो सकता है किसी भी प्रदर्शन का मैं सिर्फ इतना आप से जवाब जानना चारी थी खर लोतूंगे आपके पास रामकुमार वालिया जी से ले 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 तो यह फेंसिंग क्यों लगाई गई है यह तो सर पुल है नॉमल पुल है जब आप पुल पर चड़ते हैं पुल से किसानों का यह जिस तरीके का प्रदेशन हो रहा है और पुलिस शोल रवगया है इस पर क्यूं ना सवाल पूछ जाएं कि आखिर किसानों को क्यूँ रोका जा रहा है कि सान्ब्सक्राइक को लेकर डिल्ली आना चाहते हैं तो यह तो उनका अधिकार न करनी दें प्रोटेस सिंग जी जानते हैं कि जिस समय ये पूरू IKEA अंदोलन चल रहा था तो मैं मैंने काफी प्रियास किए कि सरकार और जो अंदोलन कर रहे हैं हमारे साती हमारे भाई हैं हमारे समाज के ही उन में टक्राव ना हो और मैं उनके गया उनसे बात भी की और सरकार से भी मैंने निरंतरबाद की और उसका परिणाम भी ये हुआ कि तीनों किर्सी कानून जो किसानों के हित में थे लेकिन चुकि हमारे किसान भाईयों को इतना जादे गुमरह कर दिया गया था कुछ लोगों द्वारा कि उनको लगा कि ये तीनों किर्सी कानून लागू होने से हमारी जमीन छिंजाएगी हम सड़क पर आ जाएंगे हम बरबाद हो जाएंगे तो जब सरकार को लगा मानिने परदान मंतरी जी को लगा कि कोई चीज हम अच्छी चीज दे रहे हैं और लेने वाले को पसंद नहीं आ रही है तो तीनों किर्सी कानूनों को सरकार ने वापस लेने का काम किया अब जो बात चोधरी साहब कर रहे हैं या हमारे किसान भाई कर रहे हैं या जिस मुद्दे को लेकर आज सरकार से टकराने का काम हमारे कुछ किसान नेता कर रहे हैं। मैं उनसे ये जानने चाहता हूँ कि जो MSP का मामला है। मैं भी एक किसान का बेटा हूँ। सरकार इस दिसा में प्रियास भी कर रही है कि क्या रास्ता निकाला जाए। लेकिन जहां तक कानून बनाने का सवाल है। काईदे के अनुसार तो जब सरकार ने कोई समर्थन मुल्य गोशित कर दिया वो कानून बन गया। उससे कम यदि कोई खरीजता है वो भी दोसी है और यदि उससे कम कोई बेचता है तो वो भी दोसी है। एक बात, दूसरी बात, आज हमारे पास, किसानों के पास एक जरिया होता है कि एक हमारा समान है, और हमें कोई पैसे की बहुत जादा रात को या किसी समय भी जरुरत पड़ रही है, कई बार हम उस अपने समान को बेच कर अपनी जरूरतों को पूरा करने का काम करते हैं ऐसे में सरकार कैसे कोई कानून बना सकती है यदि कोई सरकार कानून बना देती है तो फिर जो है बेचने वाले पर भी मुकदमा कायम हो जाएगा खरीदने वाले पर भी मुकदमा कायम हो जाएगा इस तरह की कुछ चीजे हैं जो किसान भाईयों को समझने चाहिए अगर बीच में शंका है और जो किसान भाई इस वक्त सडकों पर उत्रे हुए हैं और वो अगर अपनी मांगों को लेकर सरकार की पास जाना चाहते हैं तो कीले लगाकर उनको रोकना सीमेंटेड बैरिकेटिंग्स लगाकर उनको रोकना और बार बार ड्रोन से उन पर आसू गैस का अटेक करना क्या ये सही तस्वीर है देखिए देखिए मेरी बात सुन लिजे निरंतर सरकार किसानों से बात कर रही है आपने देखा कि हमारे किर्सी मंतरी भी बात कर रहे हैं और हमारे प्यूस गोयल जी भी निरंतर बात कर रह निरंतर रास्ते निकाल रहे हैं सरकार किसानों के हित के अब जब निरंतर वारता चली रही है तो किसानों को सयम रखना चाहिए था अब इतनी बड़ी संख्या में राजधानी में आ जाना कानून विवस्था को अपने हाथ में लेना या जो सरकार ने उनको रोकने का काम क्य विजर आठी जी इस पर कुछ कहना चाह रहे हैं देखिए विजर आठी जी सरकार पर सवाल उठाइए और आप सवाल उठा रहे हैं आपके सानों के साथ खड़े हुए हैं ये विपक्ष का धर्म है लेकिन जो तस्वीरे आ रही हैं जिस तरीकी का माहौल क्रियेट हो रहा है उस पर बोलना भी मुझे लगता है आप लोगों की जिम्मेदारी है एक बार शांती की अपील आपके नेताओं की तरफ से नहीं की गई अभी तो मैं ही कह रहा हूं कि ये तस्वीर कुछ भी नहीं है अभी तो ट्रोली में आएंगे गंडे बरके और ये बाजपके कारे करत शांता है बाद के सब्सक्राइब खूर सब्सक्राइं अगर सबस्सक्राइब ःते और टीयों अंगे के ये हैं सिआए खिन सब्सक्राइब के ये थी Hakoha में जिस तरीके का जवाब दिया उससे आपको नहीं लगता किस देश का माहल खराब होगा आप तो शांती विवस्था बनाए रखने की बजाए आप तो उल्टा बढ़काने का काम कर रहे हैं किसानों को फिर क्यों ना पूछा जाए आपसे कि इसके पीछे राजनीती है यह सवाल पूछे जाएंगे ना फिर आप सरकार से सवाल पूछिए विजय जी लेकिन आप तो भड़का रहे हैं यहां बैठे-बैठे किसानों को कि कल ऐसा हो जाएगा आगया मैसा कर देंगे विजय राटी जी दो अलग अलग बात है विजय राटी जी या तो सुन लीजे मेरे सवाल को या तो पिर आप ही बोलते रहे हैं ऐसे बात तो नहीं हो पाएगी थोड़ी से वास्तुन कर देजे विजय जी कि पहले इनको सुनना पड़ेगा विजय राटी जी पहले मेरा सरकार से मांग हो सकती आप किसानों के साथ खड़े हो सकते हैं आप सरकार से सवाल पूछीए लेकिन आप भड़कार हैं ना सीदे-सीदे कम से कम इन तस्वीरों को तो शांत करने दीजेंते लोगतां करो अब शांत रहो प्रदान एक सम्विधान के देश से कानून व्यवस्था से बड़ी हो सारी चीज़े देश का किसान जो है जो अपनी मांगो को लेकर सडकों पर आया है उसे कम से कम सही रहा तो दिखा दिजे पढ़काने पर लग रहे हैं कि यह तो भड़काने जैसा है नरे जिवाब दे रहे हैं आपको वालिया जी जवाब देजे अधो राठी साहब मेरे बात सुनी कि दो राठी साहब मेरी बाद सुन लिजे यदि आपकी पुलिटिकल जमीन खिसक रही है उत्तर प्रदेश से तो आप किसानों को माध्यम बना के क्या कर क्या मैसेज देना चाहते हैं आप मुझे पता आप यही बोलेंगें आप क्या मैसेज देना चाहते हैं आप राजनितिक लड़ाई को राजनितिक तरह से लड़िए भोले भाले किसानों को आप गुमरा मत किजिए सबसे पहले आप सबसे ज़्यादा आपकी पार्टी गुमरा करने का काम कर रही है यह ठीक नही आपकी सरकार वे आपके कितने काम कर दिये किसानों के लिए आप से पूछनोंगे तो आप गिना नहीं पाएंगे आप यह ठीक बन रहे हैं एक मिन टुक जाए धर्मेंद्र मलिक जी मेरे साथ हैं BQS इनको भी चर्चा में इंक्लूट कर लेती हूँ धर्मेंद्र मलिक जी क किसान सडकों पर आये इससे पहले भी हमने देखा था कि बार्डर्स पर बैठे हुए थे किसान अपनी मांगे की एक साल से ज्यादा धर्ना प्रदर्शन चला सरकार ने मांगे मानी एक बार फिर से आंदोलन हो रहा है लेकिन शुरुआत आप देखिए न कैसी शुरुआत ह हो सकती है अपनी मांगो को मनवाने के लिए नहीं देखिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि आखिर सरकार का भी एक रवाया हो गया कि जब किसान घर से निकलता है तब ही क्यों इतनी सीरियसली उसको सुना जाता है दो महिने से किसान की कोल थी आठ तारिक से आप वारता समझना चाहिए मैं आपसे बात पूछना चाहता हूं कि पूरे यूरोप के 17 कंट्री पिछले 15-18 दिन से अंदोलन में और पूरे यूरोप में बरलिन को घेर रखा है पैरिस को घेर रखा है वहां भी चुनाव वने वाले हैं और वहां के राष्ट पति कहते हैं कि प्रोट कानून में आपको एक बात कहना चाहता हूं कि आज दो बात हैं सी टू पलस 50 और MSP कानून की बात है तो जब 36 गड़ रायस्थान में यह कहा जा सकता है कि यह हमारी गारंटी है और हम 2700 रुपे में गयों खरीदेंगे और 31 रुपे में धान खरीदेंगे तो अगर इसका मत सब्सक्राइब पूरे देश में इंप्लेमेंट करें मांगे जायज है धर्मीन जी मांगे जायज है बस जो तरीका इस वक्त सड़कों पर हो रहा है उस पर मैं सवाल कर रही है तो क्या जरूरी नहीं समझा आप लोगों ने भी किक बार देख लें कि इस तरीके से भीड जा किसानों को इंप्लेमेंट किया था दो साल बाद किसान पूरी तरीके से पीशफुली डेमोक्रेटिक तरीके से पोटेस्ट कर रहे हैं आप आज की तस्वीर दिखा रहे हैं आज से एक अपते से जिस तरीके से हर्याना पुलिस जा बाजपा की सरकार है कटीले तार लगा र यहां पूरे तरीके से इंटरनेट बंद कर दिया, उसका कारण है, वो तस्वीर आप क्यों नहीं दिखा रहे हैं, किसान नेताओं ने हमेशा कहा, आज भी कह रहे हैं, यह पोटेस्ट पूरी तरीकी से डेमोक्रेटिक और पीसफुल है, पीसफुल रहेगा, विशला भी डेम आसोगेस के, वो तस्वीरे भी में लगातार दिखा रही हूं, और मैं यही तो पूछ रही हूं, कि सरकार परिशान, किसान परिशान, आम जनिता परिशान, तो फाइदा किसको हो रहा है पिर इस अंदोलन से, रिकी बास स्वागत है, आपका आप देख रहे हैं मुकाबला आप देखें, मलविंदर सिंग कांग जी, सवाल ये उठाया जा रहा है, खासकर भारते जनता पार्टी ये कह रही है, कि ये प्रायोजित तरीके से किया जा रहा है, कुछ लोग ऐसे हैं, कृशी मंतरी हैं कि हम बात करना चा रहे हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे शामिल हो रह जी ने खुद कहा था, कि हम इंप्लीमेंट भी करेंगे, स्वामी नातन कमीशन और हम लीगल गरंटी भी देंगे, और लखीमपुर खीरी में जो किसानों का कतले हम हुआ था, ग्रेह राजमंतरी हैं देश में, आज मी मोदी जी की कैबनेट का हिस्सा है, उन पे भी कोई का करने के लिए आ रहे हैं, आठ फर्वरी को, तेरा फर्वरी को अल्रेडी काल दिया है, तो तस्वार्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व कर रहे हैं किसान अलगळग जिलों से आ हरय आना तो बॉर्टर बराले की जुरूरत क्या थी? इस तरीके की फैंसिंग तो पराजी पाकिस्तान के बॉर्टर पे भी नहीं है, जिस तरीके से हरयाना के बॉर्टर पे कर रखी है यह सवाल आपका थीक है अरे आप तेखे जब यहां वहाँ अथरू गया प्हें खेंगए तो म सके लगाना उनके मझबूरी है मैं आपके मातन से कहना चाहता हूँ आज सारे बेरिगेट खोल दो किसान पूरी तरीके से पीशफुली दिल्ली में जाके धरना देंगे जो डेमोक्रेटिक राइट है लेकिन इस तरीके से उनको रोकना उनको पोटेस्ट करना करने देना बार बार डेमोक्रेसी का हवाला दे रहे ना तो उसी डेमोक्रेसी में एक अपील आपको सिर्फ इतनी भर करनी थी कि ये जो किसान है वो थोड़ा शांती के साथ प्रदर्शन कर ले सरकार से सवाल आप पूछते रहिए सरकार अगर ऐसा वैवार कर रही है तो सरकार को जवाब भी देना होगा कि आपने फेंसिंग क्यों लगाई आपने कीले क्यों लगाई लेकिन ये जो कुछ हो रहा है इससे ना तो आपका फाइदा ना किसी और का मलविंदर जी नहीं पंजाब के मुख्मंतरी जी ने तो खुच सार तक घूम कै निफाई या इस पें ये मसले का हल होना चाहिए आपको याद होगा आट फरवरी को मुख्मंतरी जी उस मीटिंग में थे कल वाली मीटिंग में ये हमारे मंतरी बैटे हुए थे हम तो चाते हैं मसले का हल हो जाए। किसानों की मांगे मानी जाएं और माँगे भी वो है जो परधान मंत्री जी ओर्रेड़ी कमिलिट कर तुक हैं। किसान जो है किसान को इतनी केंद्र सरकार की योजनाओं का लाब मिल रहा है कि किसान कोई अंदोलन नहीं करना चाहता लेकिन जो कुछ हमारे मित्र हैं सियासी मित्र जिनकी जमीन आज खिसक रही है वो किसानों को भड़काने का काम कर रहे हैं मैं किसी पालिटी का नाम नी लेना चाहता लेकिन सीधे साथ है किसानों को भड़काने का काम कर रहे हैं उनको गुमरह करने का काम कर रहे हैं उनको सरकार से टकराओ हो ऐसी इस्तिती पैदा कर रहे हैं ये लोक तंत्र के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है किसान के लिए ठीक नही ये सरकार आपकी है आपकी चुनी हुई सरकार है आपका हिद चाहती है जी इतने सारे लोग अगर भैकावे में आकर चढाई करने लग जाएंगे तो इसे आप पॉलिटिकल मोटिवेटेड कह दें लेकिन सरकार की भी तो जिम्मिदारी है ना मैं आपसे पूछ नहीं हूँ की पूलिए ग्रंतर उनसे वार्ता कर रही है किंद के मंत्री वारता कर रहे हैं फिर इस परकार से हजारों की संख्या में आने का क्या मतलब है इस तरह से नहीं किस तरह से आप इसמंद का नाव ले कार से आप कहां के किसान नेता हूं आप किसान के मैं कहता हैं आप किसान के मैं कहता हूं कि अंदोलन इंसक ना हो आप जाबी हैं वहां बैठिये लेकिन सरकार गाउं भी आती है जब सरकार किसान की तागत दिखाई देती है तो उनको वहां भी आना पड़ता है तो ऐसा तो कोई रास्ता बिलकुल किसान ना अपना है कि जिससे जो है अंदोलन को इंसात हो सके और आ अगर वहां पर बैरिकेट किये हैं तो किसानों को भी आप उसको बातचीत करने चाहिए आगे बढ़ने के लिए ने कि तोड़ने का परियास करना जाए किसान अपना अंदोलन कर रहे हैं किसान अपनी मांगों को लेकर गए हैं अपील उनसे ये की जानी चाहिए कि आप शान्ती बनाए रखें सरकार जो कर रही है क्या उसके बदले में किसानों का ये करना ठीक है देखें किसान बिल्कुल शान्तिपून तरीके से ही पंजाब से चले हैं उनको रोकने की कोशिस हरियाना सरकार ने बिल्कुल गलत की है एलोकतांत्रिक की है एक पूरे बॉर्डर के स्टेट को आईसोलेट करने के लिए आपने नीव में पत्थर डाल दिये हैं और इस किसी ने भी इतना बड़ा इंतिजाम कॉंक्रीट का और सब जो आपने बता है वो नहीं किया आसू गैस से उनके स्वागत अभी तो दो सो किलोमेंटर दूर बैठे हैं वो दो सो किलोमेंटर दूर ही आप ऐसा डर गए जैसे पाकिस्तान से और चीन से फो जा रही हैं यूक चानून से बारे को जाएंगे उसके एसे हासू गैस के गोले दागे जाए और ऐसे तोड़ी जाए होगं पैरिकेट्स को तोड़ने की कोशिश की जाए या पत्राव किया जाए ड्रोन पर क्या ऐसे आपको लगता है कि किसानों की मांगों का कोई हल निकल जाएगा इसका हल बाचीत से निकलेगा या इस तरीके से निकलेगा जो सड़कों पर हो रहा है बाचीत दो साल के अंदर कब हुई अब हुई जब कॉल हो गई वहां से मुवमेंट शुरू हो गई तब बाचीत हो रही है इसका मतलब आपकी कोई इच्छा बाचीत करने की थी नहीं और जब दिल्ली वो आ रहे हैं तो बैरिकेट बीच में लगाने की क्या दर होता है 200 क्लि कोई और जो है कील तंतर चल रहा है अगर पंजाब कल को डिड़ने ये लिले मेरी आम आदमी पार्टिक सरकार है तुमारी समाजवादी इसकी भाजपागी सरकार है मैं ना तो पानी आने दूगा ना वहां से गेहूं आने दूगा और फौज को भी नहीं जाने दूगा ऐस बार-बार इस तरीके पर सवाल पूचे जा रहे हैं पुश्पेंदर जी इसका मतलब यह कि पहले से कॉल करके बता दिया गया था कि आपको आगे बढ़ना है इसलिए तैयारी करके आप लोगा आए थे सरकार तो चाहेगी कि आंदोनन मी ना हो चीक है वालिया जी सरकार चाहेगी कि आंदोनन हो सब अपने घर बेखे रहे मेरे गुणगान गाते रहे मुझे वोट देते रहे अगर उनको पर तक्रीफ है बताने आ रहे हैं उन्हों की सुनवाई भी उस्पेंदर जी देखिए अभी उत्रा खंड में 25 रुपे गन्ने का समर्थन मूले बढ़ा है बीस रुपे उत्तर परदेश में भी बढ़ा है निरंतर सरकार प्रियास कर रही है कि और बढ़ाया जाएं जो भी किसानों की समस्या है उसके लिए कि सरकार गंबीर है निरंतर सरकार का प्रियास है कि कि किसानों को अधिक से अधिक लाब दिया जाए ऐसी इस्तिती में जब सरकार पहले ही किसानों के लिए सोच रही है नए-ने कानून बना रही है नए-ने लाबकारी योजनाए ला रही है ऐसे में टकराओं की इस्तिती लाना या सरकार से टकराने का काम करना मेरी राय में क्था कर दें सर्कार को समझना चाहिए और सबसे टकरा ला देखा- ूसf तकरा कर दोंब आ धिकरा ही है वहुश्टीक जूंतरी कि सबस्दों करने का चुहिए खु़ा नेंगे उन्हें Newton कि किसी के बढ़काने से नहीं जाता है आप कानून की बात कर रहे थे इस देश में जब चीनी के दाम गिर रहे थे तो भारत सरकार ने रिज़र प्राइज गिया कि चीनी 28 रुपे किलो से नीचे नहीं भिख सकती कानून बनाना इतनी बड़ी बात नहीं है जो फसलो का सरकार MSP तेह करती है उसको रिजर उपराइज गोसित कर दे कि उसका वैपार जो एस से नीचे नहीं होगा आज आप देखिए चीनी सरकार थोड़ा खरीती है चीनी तो वह भूगता ही खरीता है नै और चीनी के दाम आज 42 रुपे और 45 रुपे होते हैं तो जब चीजे नीचे गिरती हैं तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए MSP के लिए देखो हर्याना का मैं जिकर करूँ सुरज मुखी जब नहीं विखरा था MSP पे कम रेट में विखरी थी तो सरकार ने भावान तर दी यानि सरकार गलत है आप यह कह रहे हैं नहीं सरकार गलत नहीं है ना किसान देखिए हमारा यह कहना है कि आज बजार से नीचे जा रहा है MSP पे किसानों की फसले नहीं पिखरी है नहीं हम यह कह रहे हैं कि जो सरकार तेह करती है वो मुल्य बाजार में मिलना चाहिए देखिए एक छोटा सा सवाल है जब चीनी इतने नीचे चली गई कि वो उपर नहीं जा रह पी गोसित करते हो तो कानोनी मान्यता अगर एक छोटी सी बात उसी में उसी समय लगा दती है मैंनों कहता हूं कि छोड़ो कानोनी की बात भी छोड़ो आप यह कह दो कि रिजर प्राइज है वेपार इससे नीचे नहीं होगा तो अपने आप सब ठीक हो जानों की मांग ठीक है जो तरीका गलत है तो इस बार प्रोटेस्ट में आप क्यों नहीं चाहता हूं मैं आपके वी जो कारे करता हैं वो सडकों पर उत्रें नहीं देखिए उत्तर प्रदेश में तो जगे-जगे पुलिस बैठा रखिया और एक तरीका है कि पुलिस से लड़के मैं आपको एक होती है फोर्स उसके पास होती है हम उनका मुकाबला हिंसात मगरूप से नहीं कर सकते सबसे बड़ा थ्यार हमारे पास हिंसा का है ठीक राठी जी अब देखिए यहां पर तीन किसान मेरे साथ इस वक्त हैं तीनों किसान नेता इस बात की तरफ तो इशारा कर रहे हैं कि चल चीज आप से बताता हूं यह कुछ तथा कतित जो वालिया जी जैसे हैं जो सरकार की नुमेंदगी करते हैं और लिजा करके आंदोलन को तोड़ने की कोशिस करते हैं ऐसे बयान दे करके कि सब कुछ अच्छा चल रहा है तो किसान क्यों वहां बैठा है क्यों किसान ठंड मे लेकिन यह किसान को चाहते हैं कि वह खेत में लगा रहे हैं वह कोई हवाज न उठाए दो साल से ज्यादा हो गए कितना समय आप मुझे बताइए उन्हें देंगी दस साल बीस साल पचास साल की आपकी मांग मानली जाएगी वह बार बार अल्टीमेटम देते हैं कि साहब हम बार इमांग मानली जिये नहीं तो मांदोलन पर मजबूर होंगे इनके कान पर जू तक नहीं रहें थी बार बार उसके बाद ऐसे चोटे मंत्रियों को बेज दिया जाता है जिनकी परदान मंत्री जी के सामने ना हैसियत अब बच्छे मंत्री को तो फिर यह तो आपकी कि सबसंजता है किसां सब समझता है वो ये भी समझ रहें किस वक्त आप क्या करना चाहरे खैर मुаєर शुक्रिए आप सभी का इसमिए शर्चा में जिर्चा में जुड़ने के लिए अब देकh रहे थे मुकाबल है पर ऐ है ह norm मेई